Hello Friends, मैं Geeta melwan स्वागत करती हूँ आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Govt sponsored schemes के बारे में। फर्स्ट हमारी PMEGP, इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? Prime minister employment generation programme. Friends, ये जो स्कीम है हमारी, ये दो स्कीम्स को मिला के बनी गई बनाई गई है, PMRY और REGP। PMRY की फुल फॉर्म है प्रधानमंत्री रोजगार योजना, REGP की फुल फॉर्म है रूरल एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम। ये कब, इन दोनों को मर्ज करके कब बनी थी ये? 15/8/2008 को। नेक्स्ट है हमारा पॉइंट सेंट्रल सेक्टर स्कीम। ये कौन सी स्कीम है? सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। Next point, administrated by ministry of MSME, micro small medium enterprises. Next हमारा इम्प्लीमेंटेड, ये किसके द्वारा इम्प्लीमेंटेड है? Khadi and village industries commission at the national level. किस लेवल पे? नेशनल लेवल पे। नेक्स्ट है हमारा point implemented at state level. State level पे किसके द्वारा इम्प्लीमेंटेड की जाती है, इम्प्लीमेंट की जाती है ये? ये through state office of KVIC, state Khadi and village industries board, district industries centres, core board and banks. Next next point हमारी एलिजिबिलिटी, कौन इस, इसकी योग्यता क्या होती है? अबो 18 ईयर्स, इसकी, इसमें जो एज है वो 18 साल से ऊपर होनी चाहिए। कोई इनकम का कुछ इनकम की सीलिंग नहीं है, no income ceiling. Next point हमारा for setting up of project costing in manufacturing sector, कितना होना चाहिए मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में प्रोजेक्ट की कॉस्ट कितनी होनी चाहिए? अब वो 10 लाख। नेक्स्ट है हमारा इन बिजनेस सर्विस सेक्टर, ये था जो पहले था हमारा ऊपर मैन्युफैक्च-, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में ये होना चाहिए हमारा प्रोजेक्ट की कॉस्ट 10 लाख और इन बिजनेस सर्विस सेक्टर में प्रोजेक्ट की कॉस्ट होनी चाहिए हमारी 5 लाख। इसके लिए एजुकेशन 8 स्टैंडर्ड पास होना चाहिए। नेक्स्ट है for new project sanctioned not for old, ये सिर्फ न्यू प्रोजेक्ट के लिए सैंक्शन की जाती है, ओल्ड के लिए नहीं। नेक्स्ट पॉइंट हमारा only one person from one family, एक फैमिली सिर्फ एक पर्सन को ही सिलेक्ट किया जाता है इस स्कीम के लिए। नेक्स्ट है हमारा बैंक फाइनेंस। बैंक कितना फाइनेंस करता है? जनरल कैटेगरी के लिए 90% ऑफ प्रोजेक्ट कॉस्ट और स्पेशल कैटेगरी के लिए है 95% ऑफ प्रोजेक्ट कॉस्ट। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा रिपेमेंट। लोन की रिपेमेंट के लिए कितना पीरियड है? ये हमारा 3 से 7 साल। आफ्टर एन इनिशियल मोरेटोरियम, एक मोरेटोरियम पीरियड दिया जाता है, उसके बाद ये टाइम शुरू होता है, कितना है? 3 से 7 साल।
ट्रेनिंग, प्रोजेक्ट कॉस्ट 5 लाख, जब प्रोजेक्ट की कॉस्ट 5 लाख है तो आपको 5 दिन की ट्रेनिंग दी जाएगी। प्रोजेक्ट कॉस्ट अगर 5 लाख से ऊपर है तो इसमें आपको 10 दिन की ट्रेनिंग दी जाती है। नेक्स्ट जो स्कीम है हमारी वो है डे एन आर एल एम। इसकी फुल फॉर्म है Deen Dayal Antyodaya Yojana, national rural livelihood mission. ये जो day N R L M, N R L M scheme है ये एस जी एस वाई, इसकी फुल फॉर्म है स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, इसको रिस्ट्रक्चर्ड किया गया है। इसको, इस स्कीम को लॉन्च किसने किया है? It is launched by the ministry of rural development government of India. कब? 1 अप्रैल 2013 को। नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है वो है N R L M. Day N R L M का बदला हुआ नाम है। ये कब नाम कब चेंज हुआ था? 29 मार्च 2016 को। नेक्स्ट पॉइंट है डे N R L M promotes, किसको प्रमोट करती है? वो सेल्फ हेल्प ग्रुप को। सेल्फ हेल्प ग्रुप में मिनिमम कितने मेंबर होते हैं और मैक्सिमम कितने होते हैं? सेल्फ हेल्प ग्रुप में 10 मिनिमम और मैक्सिमम 20 मेंबर हो सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है in case of difficult areas group with disabled persons and group formed in remote tribal areas. इसमें कितना है मिनिमम, कितने मेंबर हो सकते हैं? 5। नेक्स्ट है हमारा revolving fund amount. Revolving fund amount कितनी है इसमें? मिनिमम 10,000 और मैक्सिमम 15,000। जो रिवॉल्विंग फंड है इसके लिए कौन एलिजिबल है? Self help group which are in existence for a minimum 3 to 6 month. जो 3 से 6 महीनों से जो ग्रुप बना हुआ है सेल्फ हेल्प ग्रुप, वो इसके लिए एलिजिबल है। Who follows the norms of good self help group. और दूसरा पॉइंट क्या है? जो गुड सेल्फ हेल्प ग्रुप की नॉर्म्स को फॉलो करते हैं, जो क्या है? पंचसूत्रा। पंचसूत्रा में क्या है? फर्स्ट हमारा रेगुलर मीटिंग। पंचसूत्रा क्या है? ये होते हैं हमारे ये 5 पॉइंट। फर्स्ट है regular meeting, regular saving, next हमारा रेगुलर इंटरनल लैंडिंग और regular recoveries, regular maintenance of proper books of account. ये हैं गुड सेल्फ हेल्प ग्रुप की नॉर्म्स, इसको बोलते हैं पंचसूत्रा। नेक्स्ट है हमारा लोन अमाउंट। लोन की अमाउंट कितनी होती है? In multiple dosage, multiple dosage में दी जाती है, वन टाइम में सैंक्शन नहीं होती है, डोसेज में दी जाती है, डोज में।
नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, ये कैसे दिया जाता है, टर्म लोन और सीसी लिमिट। ये टर्म लोन में, टर्म लोन में भी दे सकते हैं और सीसी लिमिट में भी, cash credit limit. Next point हमारा additional loan based on previous loan. ये एडिशनल लोन भी दे सकते हैं प्रीवियस लोन पे के बेस पर। कब? अगर उनकी रिपेमेंट और उनका बिहेवियर अच्छा हो। नेक्स्ट पॉइंट हमारा in case of CCL cash credit limit में मिनिमम लोन कितना है हमारा 6 लाख और for a period of 3 years, ये होता है हमारा 3 साल के पीरियड के लिए। Which with a yearly drawing power means ये हमारा जो इन सीसीएल के केस में जो हम लोन देते हैं वो हमारा 6 लाख का होता है और इसका पीरियड क्या होता है 3 साल का। और ये नहीं है कि एक बार में दे देते हैं इसको, ईयरली इसकी ड्राइंग पावर डीपी होती है, फर्स्ट ईयर इतनी ड्राइंग पावर हो गई, नेक्स्ट नेक्स्ट ऐसे। नेक्स्ट पॉइंट में in case of TL term loan के केस में क्या होता है, loan amount should be sanction in dose, dose में दी जाती है। देखिए कैसे सीसी टीएल ये हो गया हमारा टाइप। और डीपी फॉर फर्स्ट ईयर कितनी होगी, DP for second year, DP for third year, DP for fourth year. देखिए सबसे पहले क्या होगा इसका, सीसी या टीएल के फॉर्म रूप में दी जाएगी। फर्स्ट ईयर कितना होगा, 6 टाइम ऑफ एग्जिस्टिंग कॉर्पस और मिनिमम 1.5 लाख। जो इनका कॉर्पस है उसका 6 टाइम या फिर 1.5 लाख जो भी अधिक होगा। नेक्स्ट हमारा सेकेंड ईयर, सेकेंड ईयर में कितना होगा, ये होती है सेकेंड डोज, वो होगी 8 टाइम ऑफ कॉर्पस, कॉर्पस का 8 टाइम या फिर 3 लाख, इन दोनों में से जो भी ज़्यादा होगा। थर्ड ईयर में क्या होगा, मिनिमम 6 लाख, कम से कम 6 lakh, based on the micro credit plan prepared by SHG। Fourth year में क्या होगा, अबो 6 लाख, 6 लाख से ऊपर, based on the MCP micro credit plan. Next हमारा रीपेमेंट पीरियड, रीपेमेंट पीरियड कितना होता है, फर्स्ट डोज इसके लिए होता है 24 महीने से 36 महीने, क्वार्टरली इंस्टॉलमेंट के बेस पे, ठीक है। इसमें होता है हमारा 36 महीने से 48 महीने, थर्ड में होता है 48 महीने से 60 महीने, फोर्थ में होता है 60 महीने से 84 महीने। Coverage under self help group, जो सेल्फ हेल्प ग्रुप है इसके अंडर क्या कवरेज होता है, एस सी एस टी कितने लिए जाएंगे, 50%। जो सेल्फ हेल्प ग्रुप एक ग्रुप बनता है इसमें एस सी एस टी के 50% मेंबर्स एस सी एस टी से होने चाहिए, माइनॉरिटी के होने चाहिए 15% और पर्सन विद डिसेबिलिटी होते हैं 3%। नेक्स्ट पॉइंट हमारा दीनदयाल अंत्योदय योजना।
इसकी फुल फॉर्म भी पूछ सकते हैं आपको, D A Y N U L M, Deendayal Antyodaya Yojana, national urban livelihood mission. Next point हमारा S J S R Y, Swarna Jayanti Shahari Rozgar Yojana. इसको स्ट्रक्चर्ड कर रिस्ट्रक्चर्ड किया गया है, sorry S J S R Y को रिस्ट्रक्चर्ड करके D N U N U L M को बनाया गया है। इसको रिस्ट्रक्चर्ड किसके द्वारा किया गया है? The government of India, ministry of housing and urban affairs. Next जो पॉइंट हमारा, इसको लॉन्च किसने किया है? ये है N U L M. Next age limit, इसमें एज लिमिट क्या होती है? मिनिमम एटीन, एटीन से अबोव होनी चाहिए इसके लिए एज लिमिट, जब आप लोन के लिए अप्लाई करते हो डे एन यू एल एम के थ्रू। नेक्स्ट पॉइंट हमारा प्रोजेक्ट कॉस्ट। प्रोजेक्ट की कॉस्ट क्या होती है? The maximum unit project cost for an individual micro enterprise is two lakh, ये दो लाख होनी चाहिए, और total ten lakh whichever is lower. अगर ग्रुप में है तो ये दस लाख टोटल। इंडिविजुअल के हिसाब से देखेंगे आप दो लाख और पूरे ग्रुप की देखेंगे तो दस लाख, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। कोलेटरल, इसके लिए no collateral up to ten lakh, दस लाख तक कोई कोलेटरल नहीं ली जाएगी। नेक्स्ट पॉइंट हमारा branches may avail guarantee cover from C G T M S C. C G T M S C full form क्या होती है? लास्ट टाइम एग्जाम में आया हुआ था, credit guarantee fund trust for micro and small enterprises. Next है हमारा रीपेमेंट। रीपेमेंट कितने टाइम की होती है इसकी? पाँच से सात साल after moratorium. Moratorium moratorium period जो ख़त्म हो जाता है तो उसके बाद ये रीपेमेंट पीरियड पाँच से सात साल। मार्जिन, मार्जिन कितना होता है? नो, कोई मार्जिन नहीं होता पचास हज़ार तक। एलिजिबिलिटी, इसमें योग्यता क्या है? Minimum three member in group enterprises with a minimum seventy percent of the member from urban poor family. एक फैमिली से एक से ज़्यादा मेंबर नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट है जो हमारी स्कीम वो है D R I, differential rate of interest. D R I full form भी आपसे पूछ सकते हैं, डिफरेंशियल रेट ऑफ इंटरेस्ट किसके लिए है स्कीम? कमज़ोर वर्ग की इकोनॉमिक कंडीशन को इम्प्रूव करने के लिए। कमज़ोर वर्ग की इकोनॉमिक कंडीशन को कैसे इम्प्रूव करेंगे? Providing financial assistance at concessional rate of interest, low rate of interest पे इनको फाइनेंशियल हेल्प दी जाएगी for engaging in productive and gainful activity.
प्रोडक्टिव एक्टिविटी करने के लिए इनको ये लोन दिया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट हमारा योग्यता। इसके लिए योग्यता क्या है? फैमिली इनकम कितनी होनी चाहिए? मैक्सिमम अठारह हज़ार एनुअली इन रूरल, रूरल में अठारह हज़ार एनुअली और अर्बन में होनी, अर्बन और सेमी अर्बन में ही होती है हमारी चौबीस हज़ार एनुअली। <coughs> नेक्स्ट पॉइंट हमारा land holding criteria. Land holding criteria क्या है? People with no land holding, जिनके पास कोई लैंड नहीं है वो इसके लिए एलिजिबल हैं। नेक्स्ट पॉइंट है अगर लैंड इज इरिगेटेड, अगर सिंचित है मतलब पानी की सुविधा है लैंड के लिए, तो वो कितनी होनी चाहिए? एक हेक्टेयर से ज़्यादा नहीं, एक एकड़ एकड़ से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी लैंड अनइरिगेटेड है, जहाँ पर सिंचाई की सुविधा नहीं है, तो वो कितनी हो सकती है आपकी? ढाई एकड़ से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, तब आप इस स्कीम के लिए एलिजिबल हैं। एससी और एससी, एससी और एसटी के लिए लैंड होल्डिंग क्राइटेरिया अप्लाई नहीं होता, जो, जो ये क्राइटेरिया है वो एससी और एसटी के लिए अप्लाई नहीं होता। नेक्स्ट पॉइंट हमारा बैंक लोन एक्टिविटीज। कौन कौन सी एक्टिविटीज हैं? For productive activities, pursuing higher education in indigent students, purchase of artificial limbs, hearing aids, wheel chair by physically handicapped. Next हमारा अमाउंट, अमाउंट कितनी तक की हम इस इस स्कीम के अंडर दे सकते हैं, वो हमारी मैक्सिमम पंद्रह हज़ार। फॉर फिजिकली हैंडीकैप्ड पाँच हज़ार एक्स्ट्रा, अगर कोई फिजिकली हैंडीकैप्ड है तो उसको पाँच हज़ार एक्स्ट्रा दे सकते हैं, मतलब पंद्रह हज़ार और पाँच हज़ार बीस हज़ार। हाउसिंग लोन के लिए कितनी है इस स्कीम के अंडर हाउसिंग लोन भी दिया जा सकता है, कितना? बीस हज़ार तक का। अब बात करते हैं हम टारगेट की। टारगेट क्या है यहाँ पे? मिनिमम फोर्टी परसेंट कहाँ से लेना? To S C S T beneficiaries. Forty percent S C और एस टी से लिए जाएंगे। बेनिफिट सॉरी फोर्टी परसेंट जो बेनिफिट है वो एस सी और एस टी को मिलेगा। और इसमें क्या है? सब्सिडी नो, कोई सब्सिडी नहीं है, नो मार्जिन, कोई मार्जिन नहीं है। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना होगा इस स्कीम पे? Four percent simple interest. Repayment time कितना होगा? पाँच साल। अगर हाउसिंग होम लोन ले रखा है मतलब इस केस में तो वो होगा सात साल। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा एस आर एम एस। इसकी फुल फॉर्म भी पूछ सकते हैं आपसे, scheme for rehabilitation of manual scavenger. Objective, इसका उद्देश्य क्या है? To rehabilitate manual scavengers and their dependents in alternative occupation. जो ये रिहेबिलिटेट और मैनुअल स्कैवेंजर हैं तो उनके जो डिपेंडेंट है उनको किसी अदर व्यवसाय में इन्वॉल्व करना। Cash in assistance, sorry cash assistance कितना? One person from each family, एक फैमिली से सिर्फ एक पर्सन को ही लिया जाएगा eligible. For case for cash assistant चालीस हज़ार, यहाँ पर इस स्कीम के अंडर चालीस हज़ार कैश दिया कैश दिया जाएगा, जो कि मंथली होगा हमारा सात हज़ार। आप इस लोन के अंडर सात हज़ार मंथली विड्रॉ कर सकते हैं, आपको किस्तों में मिलेगा ये चालीस हज़ार। नेक्स्ट पॉइंट हमारा maximum loan amount. Maximum loan amount कितनी दी जा सकती है? दस लाख तक। वो उस पर डिपेंड करते हैं कि आप काम क्या कर रहे हो। नेक्स्ट हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट। नेक्स्ट हमारा rate of interest. Rate of interest कितना होता है? अप टू ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, ये होता है पाँच परसेंट। अगर पच्चीस हज़ार तक का लोन है आपका, आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा पाँच परसेंट। अगर वो मैन है तो उस पर लगेगा चार परसेंट। पच्चीस हज़ार से ऊपर पर लगेगा आपका छः परसेंट ईयरली। नेक्स्ट पॉइंट हमारा रिपेमेंट। रिपेमेंट इसका कितने टाइम होता है? पाँच लाख का पाँच वर्ष है और पाँच लाख से ऊपर की रिपेमेंट होगी हमारी सात वर्ष में। मार्जिन, इसमें कोई मार्जिन नहीं होता, नील है। तो ये थी हमारी government sponsored schemes, इनको आप अच्छे से देख लें। Thank you.